हेलो दोस्तो आज हम सीखेंगे कैसे करते हैं ट्रेडमार्क सर्च ट्रेडमार्क रेजिस्ट्रेशन से पहले इसके लिए आपको पहले जाना होगा ipindia.gov.in पर ipindia.gov.in भारत सरकार की एक वेबसाइट है जहाँ पर आप देख सकते हैं कौन-कौन से ट्रेडमार्क पहले से ही रेजिस्टर्ड है इसके अलावा यहाँ पर पेटेंट, डिजाइन, जी आई और भी अनेक इंफर्मेशन अविरबल है जाइए ट्रेडमार्क सेक्षन में, खोल ये रिलेटेड लिंक्स के अंदर पब्लिक सर्च इसके बाद एक नई टैब के अंदर आपकी पास ये विंडो खुले यह है ट्रेडमार्क सर्च का पेज, यहाँ पर हम एंटर करेंगे वर्ड मार्क और क्लास वर्ड मार्क का मतलब है आपके ब्रेड का नाम जिसे आप ट्रेडमा कराना चाहते हैं इसके अंदर हमें तीन आप्शन मिलते हैं स्टार्ट विद, कंटेंज, मैच आई ये जानते हैं एक एक करके इनका मतलब क्या है जैसे हमने लिखा हमारे ब्रेंड का नाम कैस्ट्रॉल स्टार्ट विद मतलब वो सारे ट्रेडवा की हमें दिखाएगा जो कैस्ट्रॉल शब्द से शुरू होते हैं वो कैस्ट्रॉल भी हो सकता है, कैस्ट्रॉल लाइट भी हो सकता है कैस्ट्रॉल इंडिया भी हो सकता है कोई भी नाम जो कैस्ट्रॉल शम्स से शुरू होता है कंटेंस मतलब कैस्ट्रॉल उस पूरे फ्रेज के अंदर कही न कहीं हिस्से में है जैसे लुब्रिकेंट कैस्ट्रॉल या कुछ भी match with यानि सटीक match ही होना चाहिए यानि कैस्ट्रॉल से ही match करेगा उसके आगे पीछे कोई लेना देना नहीं इसके बाद अगली चीज है class ट्रेड़मा का रेजिस्ट्रेशन में 45 class होती है इंडिया में उनमें से 45 classes का मतलब है कि आपके goods and service किस industry में fall करती है अगर आपको जानना है कि आपके goods and service कौन से ट्रेड़मा क्लास में पढ़ता है आप जा सकते हैं company 360 which ट्रेड़मा क्लास do you fit URL के उपर जाकर इन 45 class हों में ढूनने आपका product कहा फॉल करता है जैसे चार नंबर class है industrial oil, greases, lubricants तो कैस्टोल के लिए ये एक सही class रहेगी अगर आपको all detail में इनके classes के बारे में जानना है तो किसमे से which trademark class do you fit में किसी भी class पर क्लिक करिए और उसके details जानिए company360.in पर आईए अब हम यहाँ पे class चार लिंक देते हैं और search का button दबाते हैं search का button दबाते ही क्योंकि हमने start with यूज किया था हमें अन्य कों trademark दिख रहे हैं जैसे मैंने कहा था Castrolite, Castrolero और Castrol भी इन में से आपको button दिखेगा show detail का जिससे आपको इस trademark के और details पते चलते हैं जैसे word mark तो हमने लिखा ही था application number क्या है application apply करने की date क्या है 1942 काफी पुराना trademark है ये इसका proprietor कौन है? Castrol Limited और इसकी expiry कब तक है? काफी important information है ये और goods and service तो हमें class से पता ही चल जाती है आई ये एक और trademark हम search करके देखते हैं चलते हैं वापिस से ipindia.gov.in के home page पर चलते हैं related links में public search नई window खुलेगी इसमें लिखते हैं फिर से cash troll पर एक L और लगा देते हैं match with class 4 और मारते हैं search जब आपको ये white screen यानि empty data के साथ दिखे मतला आपका word इस word mark से किसी और ने कोई trademark register नहीं किया है यानि हम इस trademark को pursue कर सकते हैं पर एक बात का ध्यान रहे कि कहीं ये trademark well known trademark तो नहीं है आखिर क्या होते हैं well known trademark well known trademark वो trademark हैं वो brands हैं जो जो हम सब को पता हैं तभी तो वो well known हैं जैसे कोका कोला मारूती सुजूकी टाटा इस तरीके से अन्य बहुत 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 बहुतरीन कंपनिया हैं जिनके ब्रैंड well known trademark श्रेणी में आते हैं अगर आप इन्हें जैसे कोका कोला बर्गर्स रेजिस्टर करने कुशिश करेंगे तो आपका trademark reject होने के चांस हैं इससे बहतर है कि आप ऐसा word mark चूज करें जो well known नहीं है इसके अलावा एक और बात का ध्यान रहे आपके word mark की spelling क्या है क्या उससे मिलता जुलता कोई और word mark भी है जैसे love सुनने में love है पर spelling different है और love सुनने में love है अगर आपका word mark किसी और word mark से मिलता जुलता है तो spelling के थोड़े बहुत हेर फेर से काम नहीं चलेगा trademark reject होने का chance वहाँ भी है इसलिए इस बात का भी ध्यान रहे यह है एक simple trademark search कैसे करते हैं का tutorial अगर आपको और सहायता चाहिए अपना trademark register करने की और comprehensive trademark search करवानी है तो आप company 360 से संपर्क कर सकते हैं company 360 से आपको connect किया जाएगा expert trademark attorneys से जो आपके trademark registration की पूरी journey में आपकी सहायता करेंगे आपको deck कर सकते हैं 8800926752 पर All India Helpline पर या फिर email करें info at the rate company360.in अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो please इसे like करें अपने दोस्तों के साथ share करें और इस channel को subscribe करें धन्यवाद